प्रधानमंत्री के ऊपर हमले हुए, pm narendr modi बाल बाल बचे, उनकी सुरक्षा में चूक हुई। प्रधानमंत्री ने भटिंडा एयरपोर्ट पे पंजाब के मुख्यमंत्री को धन्यवाद किया। अधिकारियों से कहा कि अपने सीएम को बोल देना कि सही सलामत एयरपोर्ट पहुंच गया, मेरी जान बच गई। अब क्या था, सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री के इस बड़े बयान के बाद झूठ और सच को लेकर ट्रेंडिंग चल रहा है। जी हाँ, सोशल मीडिया पर Twitter की बात कर रहे हैं। आज सबसे ज्यादा कल देर रात से जो ट्रेंडिंग में दो शब्द हैं उसकी हम चर्चा कर रहे हैं। एक सबसे बड़ा झूठ, दूसरा कांग्रेस पर थूकता है भारत। दो चीज, एक bjp के तरफ से करवाया गया है और एक विपक्ष के द्वारा करवाया गया है। दोनों ही शब्द ट्रेंडिंग में है। हम चर्चा कर रहे थे Twitter के ऊपर, मोदी का झूठ सबसे मजबूत, कांग्रेस पर थूकता है भारत। दो चीज। इस तरीके से pm narendr modi के ऊपर जो हमला हुआ उसके बाद देश दो धड़ा में बट गया है। एक प्रधानमंत्री के समर्थन में, भाजपा के समर्थन में, दूसरा पंजाब, पंजाब के किसान और देश के किसानों के समर्थन में। एक कांग्रेस के खिलाफ, एक भाजपा के खिलाफ। कई तरीके के सवाल एक साथ पूछे जा रहे हैं। अब आपको हम बताते हैं कि पूरा माजरा क्या है। सबसे पहले जो सबसे ज्यादा पोजीशन पे, नंबर वन की पोजीशन पे जो Twitter पे ट्रेंड कर रहा है वो है मोदी का झूठ सबसे मजबूत, साहेब के लिए अंगूर खट्टे हैं। कई सारे वीडियो डाले गए हैं, कई सारे फोटो डाले गए हैं और कई सारे मीम्स बनाए गए हैं और बताया जा रहा है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री झूठ बोलते हैं। और उसके बाद प्रधानमंत्री की जो सुरक्षा वाली तस्वीरें थी वो निकल के सामने आए और अलग-अलग लोगों ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। कई लोगों ने कहा है कि अंगूर खट्टे थे, कई लोगों ने कहा कि जनसभा में भीड़ नहीं थी इसलिए pm मोदी ड्रामा कर रहे हैं। एक और फोटो जो दिख रहा है उसमें प्रधानमंत्री के कारकेट घेरने वाली जो बात फिरोजपुर की है उसमें तमाम सुरक्षा कर्मियों के बीच भाजपा के झंडे लिए लोग दिख रहे हैं। यह वीडियो कल से वायरल है। तो प्रधानमंत्री को सुरक्षा किनसे चाहिए, प्रधानमंत्री को डर किनसे लग रहा था, ये तमाम सवाल अब सोशल मीडिया पर पूछे जा रहे हैं और लोग बार-बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को झूठा साबित करने में लगे हुए हैं।
मयंक सक्सेना जैसे कई लोग हैं, किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं लिया जा सकता है। देखिए, एक वीडियो जो डाला गया है जिसमें खाली कुर्सियां और चंद लोग इंतजार में है कार्यक्रम के, और इसी तस्वीर को डाल के बार-बार कहा जा रहा है कि यह महज ड्रामा था, भीड़ नहीं पहुंची थी, जो फिरोजपुर में रैली होना था वो फ्लॉप हो गया था। किसानों के प्रदर्शन और किसानों के गुस्से की वजह से मोदी की सभा में भीड़ ही नहीं जुटी थी, लिहाजा प्रधानमंत्री को इस बात की जानकारी हुई और वो अपनी रैली रद्द करने के लिए इस तरीके के झूठ का प्रपंच रचे और कह रहे हैं कि उनके ऊपर हमला हुआ। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री की सुरक्षा इतनी चाक चौबंद होती है कि उनके ऊपर हमला और उनको जान से मारने वाली बात थोड़ी सी समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि प्रधानमंत्री खुद सुरक्षा में माने जाते हैं, क्योंकि उनके साथ जो सुरक्षा चलता है। देखिए, कई सारी तस्वीर लगाई गई है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम स्थल की ये तस्वीरें हैं जहां कुर्सी पर चंद लोग, गिनती के लोग बैठे हुए हैं और पूरी की पूरा जो कुर्सियों की जो लाइन है, कतारें है, वो खाली है। और इसी को लेके लोग कह रहे हैं कि मोदी झूठ बोलते हैं। अगली बात आपको कर लें कि अन्य जो बातें की जा रही है, एक तो पंजाब से रिजेक्ट मोदी का नारा दिया गया है। पंजाब के किसानों ने जिस तरीके से देश के अंदर केंद्र की सरकार को झुकने पर मजबूर किया, किसानों के आंदोलन की वजह से तीन कानून वापस हुआ, उसके बाद उनका आंदोलन अभी भी चल रहा है। साथ ही साथ अगला जो ट्रेंडिंग है, न्याय या षड्यंत्र, मोदी ड्रामा बंद करो, किसान देश किसान, अलग-अलग लाइन है, वो कल से ही ट्रेंडिंग में है और इसी ट्रेंडिंग की वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर सवाल पूछा जा रहा है। दूसरे, इस के बाद अब साहब के लिए अंगूर खट्टे हैं जैसे शब्द का इस्तेमाल हो रहा था, तो फिर मोदी के समर्थक पीछे कैसे रहे? उन्होंने कांग्रेस के ऊपर इस घटना घटनाक्रम का साजिशकर्ता बताया, कांग्रेस के ऊपर दोषारोपण किया और कांग्रेस को जिम्मेवार मानते हुए एक ट्रेंड ये भी चल रहा है कि कांग्रेस पर थूकता है भारत, यानी पूरा भाजपा, पूरा bjp, पूरे bjp के समर्थक लगातार कल से ही, घटना के बाद से ही पंजाब की सरकार, पंजाब के मुख्यमंत्री और कांग्रेस पार्टी को इस घटना के लिए जिम्मेवार बना रहे हैं। तो दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर मोदी का सबसे बड़ा झूठ करके कई ट्रेंडिंग वीडियो चल रहा है, कई तस्वीरें डाला गया है और सीधे तौर पे मोदी के झूठ का पर्दाफाश करते हुए लोगों ने ट्रेंड करवा रखा है। साहब के लिए अंगूर खट्टे हैं, सभा में भीड़ नहीं जुटी, लिहाजा इस तरीके के बयान साहब के द्वारा दी गई है, साहब के द्वारा कही जा रही है, क्योंकि रैलियों में तो भीड़ थी ही नहीं। तो आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम स्थल से ठीक पहले जिस तरीके से प्रदर्शनकारियों ने काफिला घेरा, प्रधानमंत्री को बेरंग वापस लौटना पड़ा। उसके बाद pm एयरपोर्ट पहुंचे और देश में सियासी ड्रामा शुरू हो गया।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान जी।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
सभी समस्याओं का समाधान गुरु खान जी। अभी कॉल करें nine eight two one seven zero seven nine nine six.